आज दस तारीख है, बिहार में चुनाव चल रहे थे, इलेक्शन के रिजल्ट आ चुके हैं, नहीं क्या कहूँगा क्योंकि आप पता नहीं कब वीडियो देखेंगे। जब तक मैं ये वीडियो बना रहा हूँ जिस समय, उस समय के अकॉर्डिंग बीस से तीस परसेंट के आसपास वोटिंग हो चुकी है। चार करोड़ दस लाख के आसपास वोटिंग पड़ी है, जिसमें से एक करोड़ के आसपास की काउंटिंग हो चुकी है। और ये डाटा ये शो करता है। अभी आपको मैं थोड़ा सा अपडेट देना चाहता हूँ, वीडियो पूरी दूसरे मुद्दे पे, जैसा आप थंबनेल में देख चुके हैं। अपडेट यही है कि ये दिखाता है कि भाजपा सरकार बना रही है, या बोल दूँ कि एनडीए सरकार बना रही है, नीतीश कुमार सीएम बन रहे हैं, ऐसा कुछ मैं बोल सकता हूँ अभी के डाटा के अनुसार। भविष्य में चेंज होता है, क्या होता है क्या नहीं होता है तो बाद में देखा जाएगा। वो शाम को सात बजे आठ बजे तक आएगा, क्योंकि कोविड के चलते स्लो हो रहा है। फिर पोलिंग बूथ बढ़ा दिए गए हैं, बहुत बड़े नंबर से तीस हज़ार के आसपास बढ़ा दिए गए हैं, तो टोटल एक लाख छः हज़ार के आसपास पोलिंग बूथ हैं। तो ये भी देखने वाली बात है कि काउंटिंग किस स्पीड से चलेगी, कब हो सकता है बीच में फ्लो पकड़ ले, क्या है क्या नहीं है, वो तो बाद में पता चलेगा। ये मैं न्यूज़ इसलिए बता रहा हूँ स्पेसिफिकली कि आप ये देख रहे हैं फेसबुक पोस्ट ध्रुव राठी का। ये महाशय दो दिन पहले बहुत खुशी मना रहे थे। खुशी ये मना रहे थे कि अपडेट देते हुए कि ट्रंप हार गए, गोस्वामी जेल में और भाजपा हार रही है बिहार। क्लियर कट स्टैंड दिखाता है कि ये लोग न्यूट्रल लोग नहीं हैं, ये बायस्ड लोग हैं, ये बिल्कुल लेफ्ट लीनिंग लोग हैं। फिर इन लोगों से मेरा एक सवाल है कि फिर अगर तुम्हारा इतना बायसनेस लेफ्ट की तरफ है, तुम्हारा इतना बायसनेस एंटी राइट विंग है, एंटी बीजेपी है, है ना, तो फिर दूसरों को क्वेश्चन क्यों करते हो उनके बायसनेस के लिए? फिर मान लो कि जिस तरीके से हम अपनी बायसनेस दिखा रहे हैं वो भी कुछ हद तक बायस है, तो हम भी कुछ हद तक बायस हैं, बराबर। लेकिन नहीं, इनकी नज़र में सिर्फ यही अच्छे हैं, इनकी बायसनेस अच्छी है और बाकी सब गलत कर रहे हैं बायसनेस दिखा के। ठीक, मैं भी मानता हूँ दोनों पार्टी बायस है, मैं खुद बोल रहा हूँ दोनों लोग अपने अपने लिए बायस हैं। आप लोगों को पता है कि ट्रंप चुनाव हार गए, जैसा कि डाटा शो करता है। ट्रंप ने एलिगेशन लगाया था कि बहुत बड़े तादाद में फ्रॉड हुआ है, एक्स्ट्रा वोट पड़े हैं। कई लोगों के ट्वीट्स ये थे कि 101% वोटिंग हुई कहीं कहीं जगह पे। अब 101% क्या होता है मुझे कोई बता दे, है ना, सोचने वाली बात। ट्रंप SupremeCourt जा चुके हैं, क्या रिजल्ट आया मुझे नहीं पता अभी तक। SupremeCourt में किस आर्टिकल के तहत वो ऐसा क्या फाइल करेंगे, ऐसी क्या रिक्वेस्ट करेंगे कि उनकी सत्ता बची रहे, उनकी कुर्सी बची रहे, वो इलेक्शन के बावजूद, हारने के बावजूद वो प्रेजेंट रह सकें। इसका समाधान subramanian swamy साहब ने दिया है।
उन्होंने ये कहा है कि अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन की आर्टिकल टू के हिसाब से अगर चलें और अगर उस आर्टिकल का इस्तेमाल करें, SupremeCourt में ये रिक्वेस्ट डालें कि हमारी गद्दी हमें बनाए रखी जाए, ये ये रीजंस हैं, ये प्रोविजंस हैं, तो हो सकता है कि वो प्रेसिडेंट बने रहें। खैर अब ये तो देखने वाली बात है कि SupremeCourt क्या डायरेक्शन देता है, SupremeCourt के जजमेंट्स क्या आते हैं, और अगर आ चुके हैं ऑलरेडी या फिर प्रोसीडिंग चल रही है क्या है, मुझे इसकी अभी करंटली कोई जानकारी नहीं। जब तक मैं वीडियो बना रहा हूँ मेरे पास करंटली अभी कोई अपडेट नहीं। जितना अपडेट ये है कि पहले ये सब चीज़ें हो चुकी हैं ओबामा के टाइम पे, कुछ हद तक प्रैक्टिस हो चुकी हैं। पूरा आर्टिकल आपको नेट पे भी मिल जाएगा, अगर आपका कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ेंगे, बहुत बहुत लंबा आर्टिकल है तो आप पढ़ सकते हैं। तो अगर ऐसा हो जाता है तो मुझे लग रहा है कि भाजपा भी पावर में आ रही है बिहार में, अर्नब गोस्वामी भी जल्द से जल्द जेल से बाहर निकल जाएंगे, फर्जी केस निकल जाएगा। रही बात ट्रंप की, ट्रंप आए ना आए, जाहिर सी बात है उनके रहने से भाजपा में भी राइट विंग अगर गवर्नमेंट है और अमेरिका में भी राइट विंग गवर्नमेंट होगी, तो जाहिर सी बात है INDIA अमेरिका के रिलेशन ज़्यादा अच्छे होंगे। ट्रंप का सपोर्ट इसलिए राइट विंग कर रहा है, मैं भी इसलिए कर रहा हूँ कि ट्रंप एक ऐसी आइडियोलॉजी के साथ वहाँ पे उस गद्दी पे बैठे हैं कि उन्होंने मंच पे, बड़े मंच से बोला है कि हमें रेडिकल इस्लामिक टेररिज्म के अगेंस्ट INDIA के साथ मिलकर लड़ना है, ठीक है, हमें INDIA को साथ लड़ना है। बहुत कम देश ऐसे होते हैं, अभी तो खैर फ्रांस, वियना, ऑस्ट्रिया, मतलब ये लोग कहने लगे हैं, वो बात अलग है, वो जो झेल रहा है वो बोलेगा, लेकिन शायद बिडेन ना बोले, शायद बिडेन की ऐसी इमेज नहीं है। तो इसलिए ट्रंप का होना ज़रूरी था, क्योंकि जैसे लोग कहते हैं ना कि सेंटर में कोई है और स्टेट में भी सेम सत्ता है तो ट्यूनिंग अच्छी बनती है, डेवलपमेंट अच्छे होते हैं। उसी तरीके से दो मानसिकताएं अलग अलग देशों में होंगी तो डेवलपमेंट सही से होगा। बस ये कुछ पॉइंट्स थे। इनके अलावा ट्रंप के हारने जीतने से ज़्यादा कुछ खास फर्क नहीं पड़ता मुझे। खैर इस वीडियो में इतना ही। अब देखते हैं कि मुझे भी अलग से जो इंट्यूशंस हो रही हैं कि हो सकता है कि ट्रंप जीत के वापस आ जाए, मतलब SupremeCourt में जीत के एज अ प्रेसिडेंट वापस अपनी गद्दी पे आ जाए। मुझे ऐसा लग रहा है, जो एक गट फीलिंग होती है, चीज़ें गलत भी हो सकती हैं सही भी हो सकती हैं, मुझे नहीं पता है, लेकिन मेरा अपना ओपिनियन ये कहता है कि हो सकता है कि अगर इस प्रावधान से गुजरें वो तो शायद वो वापस आ जाएं। बाकी उनकी अपनी मर्जी है, उनको उनके पास लॉयर्स की कमी नहीं होगी। अमेरिका वैसे भी लॉयर्स के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। तो ठीक है, देखते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।